अगर अमेरिकी बाजारों की बात की जाए तो कल की बड़ी उथल पुथल झेलने के बाद वहाँ पर हमने फाइनली देखा कि कुछ मिक्स्ड क्लोजिंग देखने को मिली, कोई बड़े बुरे सरप्राइजेस नहीं थे। एसएनपी जहाँ सपाट बंद हुआ है, वहाँ डाउ और NASDAQ दोनों में हमने मामूली सी कमजोरी के साथ क्लोजिंग होते हुए देखी है। तो इन सब के मायने क्या है हमारे बाजार के लिए, कमोडिटी मार्केट में कैसा एक्शन रहेगा, पूरी डिटेल लेकर मेरे सहयोगी दीपांशु इस वक्त स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। दीपांशु, गुड मॉर्निंग। कल का दिन तो ऐसा लग रहा था ना कि जैसे दुनिया भर के बाजारों को झूले पे बिठा कर ना जोर से झूले को धक्का दे दिया गया है।
एब्सोल्युटली
कमोडिटी बाजार का भी वही हाल, कभी ऊपर कभी धड़ाम से नीचे।
बिल्कुल बिल्कुल।
मुझे बताइए, क्या वॉलेटिलिटी खत्म हो गई है? आज कहाँ नजर रहेगी और कितने अहम संकेत हैं जहाँ नजर रखना है?
आई थिंक वॉलेटिलिटी और बढ़ती हुई दिखी, हालाँकि विक्स जो वॉलेटिलिटी ट्रैक करता है ये गिरा है, बट जैसा एक्शन कल सुबह और कल दोपहर में आपने भारतीय बाजारों में देखा, बिल्कुल वैसा एक्शन कल शाम आपने अमेरिकी बाजारों में होते देखा। तो पिछले तीन दिनों से हम यही ट्रेंड देख रहे हैं कि जो पहले भारतीय बाजारों में होता है वो फिर शाम को अमेरिकी बाजारों में होते हुए दिख रहा है। एग्जैक्टली वही कल अमेरिकी बाजार में हुआ है। तो सुस्त शुरुआत हुई थी, उसके बाद एक रिकवरी आती हुई देखी। काफी वॉलेटाइल ट्रेडिंग सेशन रहा अमेरिकी बाजारों में, बट रेंज में ही कारोबार हुआ। करीब 400 पॉइंट्स की रेंज में हमने डाउ पर कारोबार होते हुए देखा। End of day of course 50 अंक नीचे डाउ बंद हुआ है, पर अगर आप निचले स्तरों से देखें तो 300 अंकों की रिकवरी भी है। NASDAQ और SNP500 पर भी लगभग लगभग सपाट ही आपने क्लोजिंग देखी है, बट यहां पर भी निचले स्तरों से सुधार हुआ है। तो ये एक अच्छा संकेत है कि हालाँकि मिले जुले और थोड़ी सुस्त क्लोजिंग हुई है, बट निचले स्तरों से अच्छी रिकवरी अमेरिकी बाजारों में आपने आती हुई देखी। दो तीन वजह है इसके पीछे। एक तो जो जनवरी महीने के रिटेल बिक्री के आंकड़े आए हैं वो 3.8% की ग्रोथ दिखा रहे हैं, जो कि अनुमान से काफी बेहतर है। अनुमान 2% के आसपास का था, तो ऑलमोस्ट डबल लेवल पर आपको आते हुए दिखे हैं। इसके अलावा फेड के मिनट्स जारी हुए। अब फेड के मिनट्स में कोई ऐसा बड़ा नेगेटिव सरप्राइज नहीं था जिसकी वजह से बाजार पर असर पड़े, क्योंकि आप पिछले महीनों से देख रहे हैं जिस तरह से इन्फ्लेशन 40 साल की ऊंचाई पर है, इकॉनमी काफी स्ट्रांग है, बॉन्ड यील्ड काफी तेजी से बढ़ रही है, तो एक डर था कि फेड एक अग्रेसिव रेट हाइक पॉलिसी ला सकता है। अगले महीने से रेट हाइक सब एक्सपेक्ट कर रहे हैं, बॉन्ड बाइंग खत्म होने के बाद बॉन्ड सेलिंग फेड की तरफ से एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ये सब मिनट्स में था, पर कोई ऐसे नेगेटिव शॉक नहीं आया मिनट्स में कि शायद एक बड़े रेट हाइक की इमीडिएटली जरूरत है। तो इससे बाजार का कॉन्फिडेंस बढ़ा है। बल्कि मेंबर्स कह रहे हैं कि रेट्स बढ़ाने की जरूरत है, बॉन्ड्स कम करने की जरूरत है, पर कोई ऐसा बड़ा एक्शन फिलहाल नहीं लिया जाएगा। तो वहाँ से जो बाजार का कॉन्फिडेंस है वो रिकवरी के पीछे आपको आते हुए दिखा है। इसके अलावा अगर आप देखें, रशिया और यूक्रेन की चिंता अभी भी हावी है। तो एक जगह जहाँ फेड से थोड़ा कॉन्फिडेंस मिला, वहीं रशिया और यूक्रेन की टेंशन अभी भी हावी है। नेटो, यूएस और यूक्रेन, इन तीनों ब्लॉक्स ने कहा है कि रशिया ने अपने ट्रूप्स वापस नहीं लिए हैं। तो जो रशिया की खबर आ रही थी कि हमने ड्रिल्स खत्म कर दिए हैं और अब हम ट्रूप्स वापस ले रहे हैं, ये तीनों सेक्शंस कह रहे हैं कि ऐसा कुछ हमने देखा नहीं है। अब किसको माने, ये एक बड़ा गेस है, बट ये पिछले कुछ दिनों से जो कंफ्यूजन चल रहा है, लग रहा है कि आने वाले दिनों में भी ये चलता ही रहेगा।
यूरोप की बात करें तो थोड़ा सुस्त कारोबार आपने यहां पर देखा। कच्चे तेल पर ऑफकोर्स आपको बड़ा इंपैक्ट आते हुए दिख रहा है, तो लगातार दूसरे दिन कच्चे तेल में बड़ी गिरावट दिखी। आज सुबह थोड़ी रिकवरी अटेम्प्ट कर रहे थे, पर अभी भी अगर आप देखें तो 92.5 के करीब आपको ब्रेंट ट्रेड करते हुए दिख रहा है। डब्ल्यूटीआई भी करीब 90 डॉलर्स के आसपास आ गया है। गोल्ड में फिर से थोड़ी खरीदारी हुई है तो वापस 1870 डॉलर पर इंटरनेशनल मार्केट्स में गोल्ड आ गया है। डॉलर इंडेक्स थोड़ा सुस्त है, तो ओवरऑल ठीक ठाक संकेत हैं Global Market से। थोड़ी वॉलेटिलिटी हमने देखी है, पर क्योंकि फेड कोई अग्रेसिव रेट हाइक शायद नहीं करे ऐसा मिनट्स कह रहे हैं, इससे बाजार का कॉन्फिडेंस जरूर बढ़ा है।
चलिए, शुक्रिया दीपांशु हमारे साथ जुड़ने के लिए और वो पूरा अपडेट Global Market's का आ, सामने रखने के लिए।